ज़िंदगी गम का सागर भी है, हंस के उस पार जाना पड़ेगा। जिसका जितना हो चल यहाँ पर, उसको सौगात उतनी मिलेगी। फूल जीवन में गर ना खिले तो कांटों से भी निभाना पड़ेगा।
सबसे पहले हम इनका नाम बता दें, इनका नाम है Pallavi Das. अंगिका सॉन्ग गाती है, शादी विवाह अनेकों प्रकार के शुभ कार्य का सॉन्ग गाती है। और इनसे हम बातचीत करेंगे कि जब इन्होंने शुरुआती जब दौर में अश्लील मुक्त सॉन्ग जब गाने का प्रयास किया तो हिट नहीं हो पाएंगे या हिट होएंगे, ये तो दर्शकों पर निर्भर करता है। और BBL NEWS हमेशा से आप लोगों से आग्रह करते आया है कि आप अश्लील मुक्त सिंगर को भी आगे बढ़ाएं। तो सबसे पहले पल्लवी, आपसे पहला सवाल रहेगा कि आपका उम्र कितना हुआ?
थर्टीन।
अच्छा, थर्टीन उम्र हुआ। इतना कम उम्र में सॉन्ग कैसे गाने लगे, गाना कैसे गाने लगे?
अ, मेरा बचपन से ही सपना था गाना गाने का, आगे बढ़ने का इसी लाइन में।
अच्छा, जब आपका बचपन से सपना था तो आपके घर वाले, आपके गार्जियन, आपके पिताजी, आपके माताजी, आपके दादी दादा जो भी होते हैं, क्या आपको वहां सपोर्ट किए या फिर रुकावट डाले आपके?
कोई मुझे रुकावट नहीं डालते, पूरा परिवार हमें सपोर्ट करते हैं।
अच्छा, पूरा परिवार सपोर्ट करते हैं, इसका मतलब तो आप समझ ही रहे होंगे। अच्छा, यह जानना चाहेंगे कि आप जब शुरुआती दौर में गाना गाना शुरू किया तो आप कहीं से सीख कर आए हैं या फिर ये स्टूडियो में जाकर डायरेक्ट सॉन्ग एल्बम करने लगे?
मैं कहीं से सीख के नहीं गई, बट पापा घर पे गाते थे तो मैं सुना करती थी बस बैठ के।
अच्छा, आपके पिताजी भी सिंगर हैं?
हाँ, पापा गाना भी गाते हैं, एल्बम भी करते हैं और मूवी भी।
आपके पिताजी का क्या नाम है?
रामू सावरिया।
रामू सावरिया। यानी कि इनका लग रहा है कि बैकग्राउंड से ही सिंगिंग लाइन में इनका फैमिली अगर कहे तो फैम-, फैमिली बैकग्राउंड भी सिंगिंग लाइन से जुड़े हुए। अच्छा पल्लवी, जब आप सिंगिंग लाइन में आए तो किस प्रकार का, किस भाषा में, अंगिका भाषा में, जैसे कि हमें आपसे जानकारी मिला अंगिका भाषा में गाना गाते हैं, अंगिका, अंगिका भाषा में किस प्रकार का सॉन्ग गाते हैं?
शादी विवाह यही सब।
अच्छा, शादी विवाह आपका बहुत सारा एल्बम आप किए हैं, तो कि लगभग कितना एल्बम अभी तक कर लिए हैं? पचास, लगभग पचास। अच्छा, पचास गाना में एक भी गाना मार्केट में शायद नहीं आया होगा, क्योंकि आप अश्लील मुक्त गाए हैं, इसीलिए अश्लील मुक्त शायद हमारे बिहार के चाहने वाले दर्शकों को नहीं पसंद है। लेकिन अच्छा, किस, अच्छा अभी तक आप पचास गाना गाए तो लगभग आपको पचास गाना नहीं तो बीस गाना तो याद होगा। अच्छा, सैड सॉन्ग, शादी सॉन्ग कि या फिर सिर्फ विवाह सॉन्ग गाते हैं?
गाते हैं सारा सॉन्ग पर अश्लील नहीं।
अश्लील नहीं, खेसारी लाल का नाम सुने हैं?
हाँ।
पवन सिंह का कोई सॉन्ग याद है आपको?
हाँ।
याद है खेसारी लाल का?
हाँ।
खुद का?
हाँ, खुद का भी याद।
खुद का भी याद है। हालांकि देखिए खेसारी लाल और पवन सिंह का तो सॉन्ग हर कोई जितने भी सिंगर होंगे भोजपुरी अंगिका में कहे तो सभी को याद होगा। अच्छा, आपका हम खुद का सॉन्ग सुनना पसंद करेंगे।
हाँ, तो सुनाएंगे।
हाँ, सुनाइए।
सुना रहे हैं, शिवरात्रि का सुना दे क्या?
हाँ, बहुत ही अच्छा।
ठीक है, सुना रहे हैं। महान करे छोर पर्वत नैहर हम जाई, भूतवा परेतवा सा करिस लड़ाई, बात केहू माने नहीं हला समाचा के पूरा पर्वत हिला देले बा, लागे गाजा के, लागे गाजा के मारी के दुई टान झगड़ा करा देले बा, लागे गाजा के मारी के दुई टान झगड़ा मचा देले बा।
अच्छा, ये सॉन्ग लिखे कौन है?
मेरे पापा।
आपके पिताजी लिख कर दिए हैं?
हाँ, मेरे पापा सॉन्ग भी लिखते हैं।
सॉन्ग भी लिखते हैं, झूठ नहीं ना बोल रहे हैं?
नहीं, बस खुद के लिए लिखते हैं।
अच्छा, खुद के लिए, हम लोग को नहीं देंगे?
हाँ, क्यों नहीं देंगे।
देखिए कहीं ना कहीं अगर हम कहें तो बिहार में नहीं बल्कि अब हमें भोजपुरी इंडस्ट्री पर काफ़ी गर्व होता है कि अब धीरे धीरे कहे तो भोजपुरी इंडस्ट्री में अश्लील मुक्त सिंगर गाने वाले भी आ रहे हैं और धीरे धीरे अगर इसी तरह ही अश्लील मुक्त सिंगर गाने वाले आए तो अश्लील तो कहे तो हट ही जाएगा और भोजपुरी भी एक ऐसे पद पर जाएगा जैसे बॉलीवुड और कहे तो बहुत प्रकार के मूवी आते हैं, बहुत प्रकार के सॉन्ग आते हैं उस पद पर। अच्छा, खेसारी लाल का कोई सॉन्ग याद है?
हाँ, विदाई का गा दो क्या?
हाँ।
अब तू चल जइबू हमसे अचारा छोराई के, अब तू चल जइबू हमसे अचारा छोराई के, तू ही बोला कैसे जियब बिना माई के, तू ही बोला कैसे जियब बिना माई के, अइलू हँसावत जइबू सबका के रुलाई के, अइलू हँसावत जइबू सबका के रुलाई के, तू ही बोला कैसे जियब बिना माई के।
अगर Pallavi Das का सॉन्ग सुनना अगर आपको पसंद अ, करे तो, अगर आपको पसंद आए तो आप Pallavi Das यूट्यूब पे, फेसबुक पे या फिर सोशल मीडिया तो आपको पता ही है, रातों रात किन्हीं को भी स्टार बना देते हैं और जीरो से हीरो बना देते हैं। आपका Pallavi Das से ही नाम सॉन्ग आएगा या फिर दूसरा?
Pallavi Das से ही आएगा।
Pallavi Das आप सर्च करें और इनका सॉन्ग सुने। हालांकि यह प्रयास कैसा रहा और Pallavi Das से हम बातचीत किए, इनका गाना सुने, इनके बारे में जानकारी लिए, यह प्रयास कैसा रहा आप कमेंट करके जरूर बताएं। तो इसी तरह का न्यूज पाने के लिए जुड़े रहें BBL NEWS के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।